गीता में अर्जुन को स्वयं भगवान कह रहे हैं कि उस परमेश्वर की शरण में जा, उसके लिए उन संतों के पास जा जो तत्वदर्शी हो। इसी प्रकार हजरत मोहम्मद को उनका अल्लाह कह रहा है कि कोई और पूर्ण परमात्मा है, उसको पाने के लिए उन तत्वदर्शी संत की तलाश कर। वो प्रभु कौन है, ये जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के अमृत वचन।
कहते हैं मेरी महिमा की वाणी प्रकट होएगी, लेकिन गरीबदास वाले भी इस ज्ञान को समझ नहीं सकेंगे, क्योंकि गुरु बिन काहुन पाया ज्ञाना, जो थोथा भूसड़े मूड किसाना। गुरु बिन वेद पढ़े जो प्राणी, समझे न सार रहे अज्ञानी। तो सतगुरु आवे दया करी, वो दया करी परमात्मा ने फिर इस दास को देखियो, आगे देखो इसका निचोड़ कहाँ होता है। कहते बार में पंथ प्रगट हो वाणी, शब्द हमारे का निर्णय ठानी। पुनः वाणी प्रगट होगी मेरी गरीबदास द्वारा, और अस्थिर घर का मरम नहीं पावे, सथाई लोक सतलोक नहीं जा सकते। ये बारह पंथ कबीर कबीर करेंगे और मेरे महिमा मेरे ज्ञान को मेरी वाणी को पढ़ पढ़ कर पंथ चलावेंगे, लेकिन अस्थिर घर सतलोक नहीं जा सकते। बर में पंथ फिर हम ही चल आवे, गरीबदास वाले पंथ में हम आगे चल के आवेंगे और सब पंथ मिटा के एक ही पंथ चलावे। पुणात्माओं परमात्मा ने दास भेज दिया सारा वो जो का तू दे का सामान। और इस दास का निकास गरीबदास पंथ से है। मेरे पूज्य गुरुदेव जी गरीबदास पंथ से संबंधित थे। उन्होंने मुझे ये सारा ज्ञान दे करके कह दिया था, बेटा मेरे जाने के बाद यहाँ मत आना वापस, यहाँ कुछ नहीं है छुड़ानी में, ये सारे अभिमानी जीव हैं, तेरे को लेना था हमने आगे, या जोत के जोत जगानी थी, बस इतना ही काम था यहाँ तो। पुणात्मा उसके बाद दास वहाँ जाख्या भी नहीं छुड़ानी में, जो माल थी परमात्मा सतगुरु हमें दे गए। और कहती बारह पंथ गरीबदास पंथ तक भी पार नहीं होंगे असंग जन्म तक, यदि इस मार्ग को ग्रहण नहीं करेंगे। और फिर परमात्मा क्या कहते हैं आगे देखो, प्रथम चरण कलयुग निर्याना, तब मगर मांडो मैदाना। कलयुग का प्रथम चरण वो होगा जब कबीर साहब मगर से सह शरीर जावेंगे। कहते मैं सह शरीर जाऊंगा मगर मैं एक लीला करूंगा, वो प्रथम चरण होगा। कलयुग को परमात्मा कबीर जी ने तीन चरणों में बांटा है। प्रथम चरण जब स्वयं आए थे, अब बिचली पीढ़ी जो अब चल रही है।
और अंतिम लास्ट वाले कृतघ्नि हो जाएंगे कलयुग के जीव, वो भक्ति नहीं करेंगे, मांसाहारी बकवादी हो जाएंगे। अब ये क्रीम टाइम है, प्राइम टाइम, जिनको अब मनुष्य जीवन मिलेगा, जो पुण्यात्मा है फटाफट परमात्मा भेजेगा उनको और ज्ञान ग्रहण करेंगे। आपके घर ऐसी पुण्यात्मा आएंगे बेटा और बेटी, आते भगवान की भक्ति पर लग जाएंगे, उनके आप पर कर्म बढ़ जाएंगे, उनको कोई दुख नहीं आवे, टेंशन खत्म हो जाएगी सारी। ऐसी पुण्यात्मा आपके घर पे आऊंगी। कबीर साहब कहते हैं जो भक्ति बीज होवे जो हंसा, जो मेरी शरण में आ गया और तारू तास के इकहत्तर वंशा, उसके 101 पीढ़ी पार कर दूंगा, 42 की तो बात छोड़ो। अब यह हम कबीर बानी चैप्टर और बोध सागर का 137 पर पढ़ रहे हैं। प्रथम चरण कलयुग निर्याना, तब मगर मांडो मैदाना। धर्म राय यानी काल से मांडो बाजी, तब धर्म बौद्धो पंडित का जी। अब यहाँ कहते हैं पांच हजार पांच सौ पांचा, तब ये शब्द होगा साचा। जब 5505 वर्ष कलयुग बीत जाएगा तब ये बात मेरी साची होगी धर्मदास, तब तक तो यह ना जच्चा किसी के। अब देखो फिर कहते हैं धर्मदास मेरी लाख दुहाई, ये मूल ज्ञान है, भूल नहीं। मूल ज्ञान कहीं बाहर ना जाई, पवित्र ज्ञान तुम जग में भाखो, मूल ज्ञान तुम गुप्त ही रखो, गोई रखो। मूल ज्ञान बाहर जो पढ़ी, ये बिचली पीढ़ी हंस नहीं तरही। 33 अरब ज्ञान हम भाख्या, मूल ज्ञान गुप्त ही रखा, गोई रखा। और मूल ज्ञान तुम तब तक छुपाई, जब लग द्वादश पंथ मिटाई। ओए परमात्मा ने कहा धर्मदास मेरी लाख दुआई, ये सतनाम और सारनाम नहीं बस सार्वजनिक ना करिए ना, बीचली पीढ़ी मेरे हंस नहीं तरेंगे। काल के दूता द्वारा नाम होता, अधिकारी ये है नहीं। और आज ये दास कैसे अंतर दिखाता परमात्मा के बच्चों को कि ये नकली ये असली है। तो परमात्मा ने कहा था धर्मदास मेरी लाख दुआई, ये सार नाम की तो बताइए ना, तुम जाप करो। ऐसे ही सभी महापुरुषों को जिनको सतलोक ले गिर छोड़ा, सबको ऐसे ही कहा था। आदरणीय नानक साहिब जी को, आदरणीय गरीबदास साहिब जी को, आदरणीय मलूकदास साहिब जी को, आदरणीय दादू साहिब जी को, आदरणीय घीसादास साहिब जी को, किसी भी पंथ में, घीसादास पंथ में, गरीबदास पंथ में, कबीर पंथ में, ये सतनाम नहीं है दो अक्षर का, ये अन्ना नानक साहब के पंथ में। अब इस दास को भेजा परमात्मा ने, अब उन महापुरुषों को गवाह बनाकर आपको प्रत्यक्ष कर दूंगा कि कबीर is God. आगे देखो, अब ये आपने पढ़ा था पहले, फिर दोबारा देख लो, 10 से एक मिनट और देखना, सारा क्लियर हो जाएगा। सब संवेद बोध 121 पृष्ठ पर आपने पढ़ लिया था, 121 पृष्ठ पे यहाँ पर।
कि चौथा युग जब कलयुग आई, तब हम अपना अंश पठाई, काल फंद छूटे नरलोई, सकल सृष्टि परवानी खोई। पूरी सृष्टि नाम लेवेगी बंदी छोड़ का कबीर साहब का। घर घर देखो बोध विचारा, और सतनाम सब ठोर उचारा। खुले तौर पर बताया जाएगा फिर वो नाम सब पुण्यात्माओं का सतनाम का, वो दो अक्षर का नाम है। और पांच हजार पांच सौ पाचा, तब ये वचन मेरा होगा साचा। कलयुग बीत जाए तब एता, सब जीव परम पुरुष पद चेता। सब जीव परमात्मा के उस परम पद से परिचित हो जाएंगे। अब देखना ये कबीर साहब का फिर सौ संबोधि चल रहा है, एक सौ इकहत्तर पृष्ठ पर आ गए हम। अपने आत्माओं इसमें लिखा है पांच सैंस और पांच सौ जब कलयुग बीत जाए, परम पुरुष फरमान तब जग तारण को आए। कबीर साहब कहते हैं जब पांच हजार यानी पचपन सौ, पांच हजार पांच सौ कलयुग बीत जाएगा, तब एक महापुरुष आवेगा। वहां तो उन्होंने खुद कह दिया हम चल कर आएंगे, तो बार बार न्यू कह का मावांगे तो वजह से नहीं, तो स्पष्ट कर दिया कि महापुरुष फरमान तब जग तारण को आवे। हिंदू तुर्क आदि सब जेते जीव जहान, और सतनाम की साख गए ये पावा पद निर्वाण। पूरे जितने भी जीव हैं, हिंदू है, मुसलमान है या कोई सिख है, कोई भी आगे जो चलेंगे सारे जितने भी जीव जहान में और जो सतनाम की साख ले वो पावा पद निर्वाण। निर्वाण माने मोक्ष पद प्राप्त करेंगे। यथा श्रीतगण आप ही मिले संधु में धाये, सत सुकृत के मध्य तिमी सभी पंथ समावे। ओए होए। कहते हैं जैसे सिंधु में समुद्र में दरियागण, ये दरियाएं जैसे गंगा जमुना सरस्वती सारी कहते हैं अपने आप धाय कर दौड़ कर उसमें जाकर मिलकर एक रस हो जाती हैं। ऐसे सारे पंथ एक दिन इस सच्चाई को समझ के उस मेरे वाले दास के द्वारा चलाए गए उस पंथ में महापुरुष, वो तो मान थे इसलिए मान को महान ही कहते हैं, हम तो दास हैं। कहते उसके द्वारा चलाए गए पंथ में ऐसे भाग भाग का होंगे जैसे समुद्र में दरिया स्पीड तो जाकर मिल जाया करती है, निर्बाध होकर के आ जाते हैं। तो ऐसे सब एक हो जाएंगे सारे पंथ। देखिए यथा सरित गण आप ही मिले सिंधु में धाये, और सत सुकृत के मध्य तिमी, उस सच्चे पंथ के मध्य ये सभी पंथ ऐसे समावे। ओए होए। जब लग पूर्ण होए नहीं ठीके को तिथि वार, कपट चातरी तब लो ये सब संवेद निर्धार। कबीर साहब कहते हैं जब लग यो मेरी मैंने समय दर दिया यो पचपन सौ पांच, जब तक यो ठीक का समय नहीं आवेगा, ठीक माने निर्धारित समय, तब तक तब मेरा सब संवेद का ये वचन निराधार दिखाई देगा। ये उस दिन सच्चा हो जाएगा जब वो दिन आ गया, पुण्यात्मा आ गया वो ठीक का दिन। ये सारे झाड़ के धर दिए दास ने।
और यह कहते हैं जब लग पूर्ण हुए नहीं ठीके को तिथि वार, ठीक का यानी वो निर्धारित समय का, तब तक कपट चातरी तब लो, तब तक ये लोग कपट और छल कपट कर रहे हैं बेचारे। और मेरा सौसम वेद निर्धार, ये सौसम वेद में जो ज्ञान लिखा जा रहा है तेरे द्वारा मैं बोल रहा हूँ, ये तब तक तो निराधार दिखाई देंगे। मेरे वचन वैसे कह रखा है, अब कब आओगा वो दिन। और एक अनेक हो गए, एक से अनेक बना दिए काल ने, नर नर पंथ बना दिए, मजहब बना दिए। कहते पुनः अनेक हो एक, वो सारे फिर एक हो जाएंगे दोबारा। और हंस चले सतलोक सब सतनाम की टेक, सतनाम के सारे सारे जो सतलोक हंस सतलोक जाएंगे। और घर घर बोध विचार हो दुर्मति दूर बहाए, और कलयुग में सब एक हो सोई बरते सहज सुभावे। ओए होए, कहते हैं सब तो सतनाम लेंगे और कलयुग में सब नर नारी शुद्ध हो जाएंगे, ये बुराई छूट जाएगी, जहर दिखाई देगा। यूं रिश्वत लेते हैं और मंत्रियां तो के ये घोटाले सामने आ रहे हैं, ये जहर खा रहे हैं बिना ज्ञान के बालकों की तरह। जहर दिखाई देगा आपने और केवल एक सतलोक दिखाई देगा। और आपका कोई भी काम होगा, भगवान को किस लिए ढूंढते हैं, किस लिए उसकी शरण ग्रहण करते हैं, कि सब दुख दूर किया करता है, सब आवश्यकताएं पूर्ति करता है। और ऐसे कर देगा आप समझ भी नहीं सकोगे। तो फिर हमने क्या आवश्यकता फिर बकवाद करने की, और फिर विष दिखाई देगा। तो कहते हैं घर घर बोध विचार हो और दुर्मति दूर बहाए, सबकी दुर्मति दूर हो जाएगी इस ज्ञान से। और कलयुग में एक हवे हवे हो के हवे और सोई बरते सहज सुभाए, सब प्यार तरह करेंगे। और कहा उगर कहा शूद्र हो, हर सबकी भवभीर, सो समान समदृष्टि है वो समरथ सत कबीर। कहते हैं कि तो डाकू ठग लुटेरे चोर और ये रिश्वतखोर, और क्या फिर शूद्र जो छोटी जाति यानी, कहते सब एक हो गए भवभीर, सब एक हो जाएंगे। और वो जो पंथ का प्रवर्तक होगा, देखिए सो समान समदृष्टि, वो सबको समान दृष्टि से देखेगा, वो है समर्थ सत कबीर। बोलो सतगुरुदेव। एक पांच मिनट का सत्संग और सुनाता हूं। पुण्यात्माओं, जैसे दास ने सत्संग आज प्रारंभ किया था कि ये जितने पुण्यात्मा संत महंत हैं, ये पुण्यकर्मी प्राणी हैं और इनको काल ने सिलेक्ट कर लिया कबीर साहब के बच्चों को मिसगाइड करने के लिए, और वो पूर्व जन्म की पुण्यकर्मों से परिपूर्ण होते हैं और लास्ट में उनका आगे चार्जर ठीक नहीं होता, पिछली बैटरी जब तक चले चले पुण्य, और फिर आगे इनकी भक्ति ठीक नहीं होती, फिर ये स्वयं दुर्गति को प्राप्त होकर मर जाते हैं। उनमें से एक राधा स्वामी पंथ से निकला हुआ पंथ जय गुरुदेव पंथ है और उसके प्रवर्तक श्री तुलसीदास जी माने जाते हैं।
और वो एक बहुत पुण्यकर्मी प्राणी थे, काल के फंस गए हैं। और उन्होंने सन 1971 में इस दास के बारे में आकाशवाणी की थी कि वो एक महापुरुष आवेगा। देखो थोड़ी सी पढ़ेंगे जब अच्छा लगेगा। एक है ये जय गुरुदेव की वाणी पुस्तक है भाग 2, और ये है श्री वो तुलसीदास जी बाबा जय गुरुदेव जी महाराज, परम संत तुलसीदास जी महाराज। और इसके चेले कहें विश्व को शांति नहीं से मिलेगी, मिल गई शांति, दूना बिगड़ गया काम। अब ये है जय गुरुदेव की अमरवाणी, शाकाहारी सदाचारी, बाल संघ से संकलित, प्रकाशक दिव्या शर्मा, 88 साकेत कॉलोनी, मथुरा, उत्तर प्रदेश। मुद्रक है अर्जेंट प्रिंटर्स, पुराना बस स्टैंड, मथुरा, उत्तर प्रदेश। पहले इसके 59 पृष्ठ पर चलते हैं। ये है इसका 59 पृष्ठ। इसने 28 अगस्त 1971 में एक आकाशवाणी करी तुलसीदास जी ने, जय गुरुदेव पंथ के प्रवर्तक ने। महापुरुष का जन्म भारतवर्ष के एक छोटे से गांव में हो चुका है 1971 को, और वह व्यक्ति मानव इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति बनेगा। उसे जनता का इतना बड़ा समर्थन प्राप्त होगा कि आज तक किसी को नहीं मिला है। वह महापुरुष नए सिरे से विधान को बनाएगा और वह विश्व के संपूर्ण देशों पर लागू होगा। उसका एक झंडा होगा, उसकी एक भाषा होगी। 28 अगस्त 1971 को इसने ये प्रवचन कर दिए। फिर श्रद्धालुओं ने पूछा, भगवान जब वो आ लिया महाराज जी तो उसका पता बता दो, बहुत पीछे पड़ दिए। तो फिर इसने, इन्होंने देखिएगा इसके 50 पृष्ठ पे लिखा है, इस शाकाहारी पत्रिका 7 सितंबर 1971 को इसने फिर भविष्यवाणी बोली, देखना वह अवतार जिसके विषय में 28 अगस्त 1971 को इसने वाणी की थी, वह अवतार जिसकी लोग प्रतीक्षा कर रहे हैं वह 20 वर्ष का हो चुका है। इस दास का जन्म, रामपाल दास का जन्म 8 सितंबर 1951 को हुआ और 7 सितंबर 1971 को ये दास पूरा 20 वर्ष का होकर 8 सितंबर को जो है 21वें वर्ष में लग गया था। ये 7 सितंबर 1971 को ये दास 20 वर्ष का हो चुका था। वह अवतार जिसकी लोग प्रतीक्षा कर रहे हैं 20 वर्ष का हो चुका है, और यदि उसका पता बता दूं लोग पीछे पड़ जाएंगे। अभी ऊपर से आदेश बताने के लिए नहीं हो रहा है, मैं समय का इंतजार कर रहा हूं और सभी महात्माओं ने समय का इंतजार किया है। समय आते ही सबको सब कुछ मालूम हो जाएगा। अपने आत्माओं।
सन 2011 में दास ने सत्संग करके इनके साथ ये आध्यात्मिक ज्ञान चर्चा के माध्यम से भी साधना चलन वालों ने ये सतर्क कर दिया था कि ये पुण्यकर्मी प्राणी सन 1971 में इसकी दिव्य दृष्टि काम करे थी, क्योंकि इसकी बैटरी चार्ज थी पिछले पुण्यकर्मों से। आगे ये पांचों नाम काल के जाप करे था, वो कोई भक्ति थी नहीं। तो 2011 में दास ने ये कहा कि यदि आज इसकी दिव्य दृष्टि काम कर रही है तो ये बता दे वो कौन है। 20 वर्ष का था 1971 में, इसको बता देना चाहिए कि बरवाला मारे हर जाओ भाई ले लो नाम, जाओ तो कल्याण करवा लो। लेकिन उस समय you fuse हो लिया था, इसकी बैटरी डिस्चार्ज हो चुकी थी, भक्ति खत्म हो गई थी और गल के मरे हाथ पैर इसके जिंदा लाश लिए फिर रहे थे इनको। और जब इसका जू नहीं रहेंगी तो 2-3 महीना पाछे इसकी टकटा काट दी परमात्मा ने। या तो इसके लिए सुअवसर दिया था दाता ने कि अपने भार मुक्त हो जाता और परमात्मा के बच्चे आसानी से आगे इसके कहते ही सारे मान जाते, वे चलो पहले से कहा करते थे एकदम सारे समझ जाते। लेकिन इसने उस बात पर असर नहीं किया, इसलिए यो कुछ ही दिनों के बाद काल ले गया, इसने उठा कर छोड़ दिया दाता ने ना। 116 वर्ष जिया यो, इसलिए रखा हुआ था कि यो कह दे एक बार अपने मुख से, जाओ भाई वो आ रहा है जिसके बारे में मैंने 1971 में कहा था। तो ये भी क्रेडिट यो नहीं ले सका। तो पुण्यात्माओं, एक नास्त्रेदमस की आप भविष्यवाणी पढ़कर देखना इस दास के लिए। कहते हैं इस काल के लोक में कबीर साहब कहते हैं हमने अपनी महिमा आप बखानी, हमारे बारे में कोई दूसरा बतानिया नहीं कोई भी। आप आरती आप साजे आप किंगर आप बाजे आप ताल झांझनकारा आप नचाप देखनार। कह कबीर ऐसी आरती गाऊं आपा मध्य आप समाऊं। तो हमने आप बतानी पड़े ये सारी कहानी, मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, कहाँ है, कैसे लाभ होगा। अब जैसे इन भविष्य वक्ताओं का तो काम इतना है, जैसे कोई खगोल भगोल का ज्ञाता और ये बता दे कि अभी परसों छह बज के पैंतीस मिनट पर सूर्य उदय होगा, और वो ना बताते तो भी होना था, क्योंकि तो परमात्मा का विधान है। तो इन्होंने बता दिया, अच्छी बात है कि वो ऐसे ऐसे है ना। तो परमात्मा ने तो पहले कह रखा कि जब सन 1398 भगवान आए थे तो 120 वर्ष रहे थे, 1518 में गए थे, उसी समय कह दिया था कि ऐसे ऐसे होगा। उसका वचन था जिसके वचन से सब ब्रह्मांड घूम रहे, उन्हीं के वचन से आज पूरे विश्व में ये शांति फैलेगी, सारा संसार भगवान की भक्ति करेगा, घर घर में शांति होगी और सबके काम इतने सुख होंगे आप सोच भी नहीं सकते। तो उस परमात्मा का विधान था, ये ना बताते तो भी यो दिन तय आना ही था। बोलो सतगुरुदेव।
आज थोड़ा सा ज्यादा समय लिया बच्चों, पर ये अमृत कदे सुनन को नहीं मिले। तो कबीर साहब की रजा ना काल ये वचन बोलन दे, क्रोथा कांड करा दिया था इन्होंने, लेकिन दाल निकली सच्चाई के सामने, उन्हें हार माननी पड़ी। और आज देखो परमात्मा की जय जयकार होगी, आपके ऊपर रहम किया दाता ने। बोलो सतगुरुदेव। परम पिता परमात्मा पूर्ण ब्रह्म सारी सृष्टि के रचनहार कुल मालिक कबीर परमेश्वर जी की असीम रजा से आप सभी पुण्यात्माएं सत्संग सुनने के लिए उपस्थित हुए। प्रथम तो मनुष्य जीवन मिलना दुर्लभ है। असंख्य जन्मों के ये कष्ट उठाकर पशु पक्षियों की योनियों को भोग कर हम एक मानव शरीर प्राप्त करते हैं। मानव शरीर प्राप्त होने पर सतगुरु का मिलना उससे भी दुर्लभ है। तो पुण्यात्माओं, आप कितने शुभ कर्मों से युक्त हैं, आप कितनी अच्छी आत्मा हैं। आप जी को ये दोनों ही दुर्लभ वस्तु सुलभ हुई। आप कोई आम आत्मा नहीं है, आप विशेष पुण्यकर्मी प्राणियों में से हैं। लखबर सूरा जूझ ही, लखबर सावत दे, और लखबर यति जहान में तब सतगुरु शरण आले। बहुत बहुत जन्मों तक आप परोपकारी प्राणी रहे हो, ऐसे शुभ कर्मी प्राणी आप रहे हो, कभी किसी का बुरा किया नहीं, परमार्थ में ही बहुत से जन्म आपने व्यतीत किए। लखबर सूरा जूझ ही, लखबर सावत दे, लखबर यति जिहान में तब सतगुरु शरणाले। और आप जी को परमात्मा कभी ना कभी किसी ना किसी युग में अवश्य मिले हैं। और जब परमात्मा मिलते हैं वो अपनी प्यारी आत्माओं को भक्ति से जोड़ देते हैं। जैसे 600 वर्ष पहले वो परमेश्वर परम अक्षर ब्रह्म सत्य पुरुष, जिसे संत भाषा में परम पुरुष भी कहते हैं, सत्य पुरुष भी कहते हैं।
उनका वास्तविक नाम है कबीर साहब, कबीर देव, कबीर परमेश्वर। अमर पुरुष, परम अक्षर पुरुष, सत्य पुरुष, ये उनके उपमा के नाम हैं। सत्य पुरुष माने अविनाशी भगवान, परम पुरुष माने श्रेष्ठ पुरुष, उत्तम पुरुष, और परम अक्षर ब्रह्म, परम अक्षर पुरुष यानी सबसे श्रेष्ठ, सबसे वास्तव में अविनाशी परमात्मा। तो यहाँ वो परमात्मा 600 वर्ष पहले भारत वर्ष की इस पवित्र भूमि पर, वैसे तो परमात्मा के लिए कोई बाधा नहीं है, कोई सीमा नहीं है, क्योंकि परमात्मा कहते हैं बलख और विलायत तक हम ही धारे भेख। बलख बुखारे में भी हम गए, विलायत में यानी इंग्लैंड के अंदर भी, कहते यहाँ वहाँ पूरी पृथ्वी पर हम अपने बच्चों को संभालने के लिए जाते हैं। तो इस प्रकार इस भारत की उस पवित्र भूमि पर परमात्मा ने अपने पवित्र चरण रखे। सतलोक से आकर एक कमल के फूल पर विराजमान हुए, एक शिशु रूप धारण करके। फिर उनको नीरू नीमा नाम के एक दंपति जुलाहा उठा ले गए। जुलाहे के घर उनकी परिवर्ष की लीला होने के कारण और बड़ा होकर के परमात्मा जुलाहे का कार्य करते थे, इसलिए वो धानक जुलाहा, कबीर जुलाहा नाम से प्रसिद्ध हुए। लेकिन वो परमात्मा है। फिर छोटी आयु में ही वो जो उद्देश्य लेकर आते हैं वो अपना कार्य शुरू कर देते हैं। उनका जन्म नहीं हुआ, कबीर जी सह शरीर आए थे, सह शरीर चले गए थे। तो पुण्यात्माओं, आप कभी ना कभी उस परमेश्वर की शरण में रहे हो, इस युग में भी रहे हो। जो शीघ्र आ रहे हैं ये इस युग के ही संबंधित प्राणी हैं, क्योंकि एक ही घर में, एक ही परिवार में 5 सदस्य हैं, 2 दीक्षित हो जाते हैं, 3 विरोध करते रहते हैं। तो जो परमात्मा के पिछले संस्कारी हंस हैं वो तुरंत आ जाते हैं, और शेष विरोध कर रहे होते हैं वो भी कुछ दिनों में परमात्मा दयालु हैं। जिस घर में भगवान की वाणी शुरू होगी, भगत मंत्र जाप करते हैं।
तो उनके अंदर भी उसका असर होगा और धीरे धीरे फिर वो एक दिन उनके ऊपर जो पाप कर्मों का दबाव है वो हट जाएगा, उनकी आत्मा में फिर कुछ चेतना आवेगी, तो वो भी दीक्षित हो जाएंगे। वो थोड़ा देर से आएंगे, आना पड़ेगा। अब इसका कारण क्या है कि जैसे कोयल मादा पक्षी जो है अपना अलग घोंसला बनाकर अंडे उत्पन्न नहीं करती, क्योंकि उसके अंडों को काग खा जाते हैं, छोड़ते नहीं। वो थोड़ी सी बुद्धिमत्ता से काम लेती है। किसी मादा कौवी ने अंडे दे रखे हों घोंसले में, तो मादा कोयल भी जब वो कौवी कहीं चोगा चरने के लिए अपना आहार के लिए बाहर गई होती है, पीछे से उसके घोंसले में अपने अंडे उत्पन्न कर देती है। जब वो कौवी वापस आती है तो देखती है कि दो अंडे थे, चार कैसे हो गए। वो ये पहचान नहीं पाती कि मेरा अंडा कौन सा है, इसलिए वो चारों को ही परवरिश देती है। और फिर वो अंडों से बच्चे जब निकल जाते हैं, उनकी शक्ल भी एक जैसी ही होती है। और कौवी का उन चारों के अंदर वैसा ही मोह बना रहता है। मादा कोयल दूर से बैठकर देखती रहती है। जब वो बच्चे उड़ने योग्य हो जाते हैं, कुछ दूर तक उड़कर वापस घोंसले में आते हैं, थोड़ी सी दूरी पर वृक्ष पर बैठकर कोयल वहां अपनी बोली बोलती है, कुहू कुहू की आवाज लगाती है। जो कोयल वाले बच्चे होते हैं वो अपनी माँ की वाणी को सुनकर, आवाज को सुनकर ऐसे चौकन्ने होते हैं, और कौवे वाले वो वैसे ही अपना मस्त रहते हैं, उनका उसकी वाणी का कोई असर नहीं होता। और कोयल बोलती है तो वो कोयल वाले बच्चे उड़कर उस आवाज को पहचान कर आकर्षित होकर उस आवाज की तरफ चल पड़ते हैं। वो कोयल भी उड़कर चल पड़ती है और कुहू कुहू करती जाती है। वो बच्चे भी उस आवाज के साथ साथ वो बहुत दूर निकाल ले जाती है। कभी कुछ देर तक उनका पीछा करती है कि मेरे बच्चे गए। जब वो बहुत दूर चले जाते हैं तो सोचती है कहीं दूसरों को कोई हानि ना पहुंच जाए, वो वापस आ जाती है, उनका पीछा छोड़ देती है। तो पुण्यात्माओं, परमात्मा की ये वाणी, कोयल वाली वाणी समझो, अमृत वाणी, आप जी ने टीवी के माध्यम से सुनी हो।
या किसी पुस्तक का अध्ययन करके ग्रहण की हो। आप वो पुण्यात्मा है, परमात्मा के बच्चे हो और परमेश्वर ने अपनी वाणी बोलकर आपको आकर्षित कर लिया और आपको शरण में ले लिया, क्योंकि आप उसके बच्चे हो। और जो आ नहीं रहे हैं वो कभी भी परमात्मा के चरणों में लगे नहीं, और जो आ जाएंगे, वो जो और आ जाएंगे घर के सदस्य, तो वो भी परमात्मा के बच्चे कभी ना कभी उसकी शरण में रहे हैं। अब जैसे क्या बताते हैं कि तुलसी पिछले पाप से हरिचर्चा ना भावे, और जैसे जवर के बेग ते भाई भूख विदा हो जावे। जैसे किसी को जवर हो जावे, मलेरिया हो गया, तो उसको आहार भी कड़वा लगता है, मुर्खा दाख भी कड़वी लगती है, और काजू किस्म सेब संतरे और प्रतिदिन करने वाला आहार भी कड़वा लगता है। वो पदार्थ कड़वे नहीं है, उस जवर ने उसके शरीर की व्यवस्था बिगाड़ दी, जिसके प्रभाव से उसको स्वादिष्ट पदार्थ भी अस्वादिष्ट लगते हैं। तो इसी प्रकार तुलसीदास जी कहते हैं, तुलसी पिछले पाप ते हरिचर्चा ना भावे, और जैसे जवर के बेग से भूख विदा हो जावे। तो उनके ऊपर पाप कर्मों का दबाव अत्यधिक है, उनको पाप कर्मों का जवर बना हुआ है, मलेरिया बन गया। अब किसी को जवर हो जाता है, मलेरिया जवर हो जाता है, उसका उपचार क्या है कि ना चाहते हुए भी वो कुनीन की कड़वी कड़वी गोलियां खानी ही पड़ेंगी, और उन कड़वी दवाई को खाने से ही उसका मलेरिया जवर शांत होगा। और जितना नॉर्मल होता चला जाएगा उतनी ही भूख उभरती चली आएगी, और जब जवर समाप्त हो जाएगा, वही व्यक्ति जो पहले एक ग्रास भी मुख की तरफ नहीं कर सकता था, अब वो लुखी सुखी तीन तीन चार चार रोटियां खाने लग जाता है। इसी प्रकार जिन व्यक्तियों के बहन भाइयों के पाप कर्म अत्यधिक है, उनको परमात्मा की चर्चा अच्छी नहीं लगती।
कबीर साहब कहते हैं, कबीर पिछले पाप से हरि चर्चा ना सुहावे, कै ऊंगे कै ऊठ चले ना और बात चलावे। कहते हैं जिनके पाप कर्म ज्यादा हैं, जिसके कारण उनकी आत्मा पर अंतःकरण में एक ऐसी व्यवस्था बन गई, उनको परमात्मा की जो अमृत कथा वो भी अच्छी नहीं लगती, वो भी नहीं सुहाती। तो उसका इलाज क्या है? जैसे आप किसी अपने मित्र को, भाई को, बहन को, बहनें अपनी सहेलियों को, माता या किसी अन्य रिश्तेदार को समझाने की चेष्टा करते हैं, तो जिनके पाप अधिक हैं वो दो मिनट के बाद कहते हैं तो छोड़ इस बात ने, और बात बतला, और इस परमात्मा की चर्चा न छोड़ कहते सारी रात चुगली करें जाओ किसी की, नो प्रॉब्लम, लेकिन भगवान की चर्चा उन्हें अच्छी ना लगती। अच्छी क्यों नहीं लगती? क्योंकि उनके पाप कर्मों का दुष्प्रभाव बढ़ रहा है। उसका इलाज क्या है? ये कुनीन खानी पड़ेगी कड़वी, ना चाहते हुए भी खानी पड़ेगी, और तब भी बात बनेगी। तो उसका परमात्मा ने बहुत दया बख्शी है। जैसे एक परिवार में पांच सदस्यों में से दो ने नाम ले लिया, तीन नहीं लेते, कोई बात नहीं। अब उनके पाप कम थे, एक के दो टेबलेट्स तो ठीक हो गए, क्योंकि ज्ञान तो उन्होंने भी सुना तभी आकर्षित हुए। अब परमात्मा दया बख्शते हैं, दोपहर ने असुर निकंदन रमैणी, सुबह नितनेम शाम को आरती, ये तो खूब आवाज में लगाते हैं अपने घर में, सबके ऊपर असर पड़े। और बाकी उस घर के दो सदस्य मंत्र जाप करते हैं, तो उस मंत्र के जाप की भी शक्ति अपने आप वहां फैलती है, उसकी प्रभाव फैलता है परिवार में। तो वो जो नहीं नाम ले रखा उनके भी असर होना शुरू हो जाता है। तो परमात्मा बड़े दयालु हैं, ये सभी उसी के बच्चे हैं। जो भक्ति ना करते वो भी मालिक के बच्चे हैं, वो निकम्मे बच्चे हैं। जो भक्ति कर रहे हैं वो अच्छे बच्चे हैं। उन निकम्मों को भी परमात्मा अच्छे बनावेगा, क्योंकि माता पिता यही चाहते हैं मेरे सारे बच्चे और ठीक हो जाएं। अब घर के सदस्य घर से बाहर कहाँ जाएंगे? परमात्मा की वाणी उनने सुननी ही पड़ेगी, और कभी ना कभी वो बुखार उतर जाएगा और फिर वो उनसे भी आगे बैठे पाओगे बरवाला आश्रम में। तो ये परमात्मा का ऑपरेशन है।
तो परमात्मा का जो प्रोसेस है, प्रोसीजर है, ऑपरेशन है, ये कंप्लीट होता है। इसमें कोई मीन मेख नहीं होती, कोई त्रुटि नहीं होती। वो जो कार्य करते हैं वो परिपूर्ण ही किया करते हैं। अब उन्होंने यो काम शुरू किया है, उन्हीं के आदेश से, उन्हीं के वचन से ये सब कार्य अब शुरू हुआ है और ये पूरे विश्व में होगा। बहुत दिन हो गया हमने डले डोत्या ने, आज तक बताओ क्या साथ लेकर गया कोई प्राणी? किसी का इतिहास देख लो। कबीर साहब फिर हमें ज्ञान देते हैं, हमें ये ज्ञान हो जाएगा कि यहाँ कितना ही धन जोड़ लेते हो आप, संपत्ति बना लेते हो, और एक सेकंड में मृत्यु हो जाती है। कोई काम है यो? सारा जीवन खो दिया और यहीं रख कर चले गए। और एक आधा लड़का ऐसा निकम्मा पैदा हो जाता है, उसके जोड़े जाड़े न नाश कर देता है। पाप का भागी वो बना जो सारी उम्र जोड़ता रहा और बर्बाद कर दिया बेटे ने। और मिलना वही है जो परमात्मा ने प्रारब्ध में लिखा है, किस्मत में जिसका है वही मिलेगा, जब तक वो परमेश्वर कबीर जी की शरण में नहीं आती। और परमात्मा कबीर जी की शरण में आने के बाद फिर तो कहने की आवश्यकता है कोई नहीं। आपके भाग्य में ना होगा तो देगा परमात्मा आपको जो आपके लिए अनिवार्य होगा। कोई बकवाद मांगोगे वो नहीं देगा, क्योंकि आप अंडर ट्रीटमेंट हैं। आप परमात्मा के दरबार में मोक्ष उद्देश्य लेकर आइए, उससे फिर सारा ही लाभ हो जाएगा। एक मोक्ष उद्देश्य लेकर आओगे तो आपको सर्व लाभ होंगे, या कोई अन्य ही उद्देश्य लेकर आओगे, कोई संकट निवारण के लिए, कोई पुत्र संतान प्राप्ति के लिए, कोई धन वृद्धि के लिए, वो डिमांड तो यहाँ करना, चलो करते तो हैं, बालक हैं, बच्चे हो, कुछ दिनों में इस ज्ञान से आपको पता लग जाएगा। क्योंकि परमात्मा कहते हैं क्या मांगूं, अपनी महिमा आप हमें समझाते हैं, क्या मांगूं कुछ थिर ना रहाई, और देखत नैन चला जग जाई। एक लख पूत सवा लख नाती, उस रावण के आज दीवा न बाती। क्या भयादर बंदे हाथी, आवत संग ना कोई जात संगाती। और क्या भयादर बंदे हाथी, कहे कबीर अंत की बारी, जैसे हाथ झाड़ के चले जुआरी।
जैसे कोई संतान नहीं है, वो संतान मांगने आता है और परमात्मा दयालु हैं, उनको मालूम है कि ये जब तक इसका ये कांटा नहीं निकलेगा ये भक्ति भी ना करे, क्योंकि हम ज्ञान को बाद में, समाधान को प्रथम चाहते हैं। तो वो भी दया यहाँ बख्श दी जाती है और उनको अच्छी आत्मा देगा भगवान, ना तो इसी संतान ने के फूके। जैसे एक लड़के ने अपनी पत्नी को सता दिया, उसने आत्महत्या कर ली, सारा परिवार जेल में, चाट ले इसी संतान ने, ना होता अच्छा था वो तो ऐसा पुत्र। तो परमात्मा यहाँ आपको ऐसी कोई वस्तु नहीं देंगे जो आपके भजन में बाधक हो या आपके लिए कोई परेशानी पैदा कर सके। आप बच्चे हो, अब जैसे रोगी है, रोगी कोई बालक है या बड़ा है, वो कुछ भी वस्तु डिमांड करता है खाने के लिए और उसके लिए हानिकारक है, डॉक्टर अलाउड नहीं करेगा क्योंकि उसका जीवन ले सकती है। तो इसी प्रकार आवश्यक वस्तुएं जो आपको चाहिएंगी, परमात्मा जानी जान है, अंतर्यामी है, आपकी सब सूक्ष्म से सूक्ष्म भी सोच को वो कैच करता है। चींटी पायल बाजे पैर, साहिब सुनता है सब लहर। यदि चींटी यानी कीड़ी के पैर में पायल बना दी जा, घुंघरू बांध दे, पहले तो चींटी के घुंघरू क्या होंगे, पायल क्या होगी उसकी। और कहते यदि उसकी भी आवाज हो जावे, परमात्मा उसकी भी आवाज सुनता है। चींटी पायल बाजे पैर, परमेश्वर सुनता है सब लहर। तो वो अंतर्यामी है, आप जो उद्देश्य लेकर आए हो खूब जानता है, लेकिन आपको उसने क्या देना है उससे भी वो खूब परिचित है। तो यहाँ संत मते में और इस मोक्ष मार्ग में परमात्मा ने कुछ गाइडलाइन दी है, उनके निर्देश अनुसार हमने चलने से ही परमात्मा का विशेष लाभ मिलेगा। क्या बताते हैं कि ज्यों राखे त्यों ही रहूं, मेरा क्या चारा, खाने जाद खरीद हूं गुलाम तुम्हारा। कि जैसे राज्यक्रमता राम की रजा धरे जो शीस, दास गरीब दरस परस तिस बैठे जगदीश। कि उस परमात्मा की रजा में राजी रहे। जब तक आप इस शरण में नहीं आए थे तब तो काल की रजा थी और आपके कर्मों की रजा थी, उसमें राजी रहो या ना रहो वो तो आपको होना ही होना था।
दुख भी मिलना था, प्रारब्ध का सुख भी मिलना था। अब यहाँ रजा भगवान कबीर साहब की चलेगी, आपके कर्मों की नहीं चलेगी। आपके कर्मों में आपत्ति है, संकट है, वो नहीं आने देंगे। फिर भगवान की की आवश्यकता, जन्म कर टूटेंगे और भक्ति भी करते रहे, फिर कौन पूछे भगवान को, क्या आवश्यकता परमात्मा की। तो पुण्यात्मा, तो अब आप उस परमेश्वर की शरण में आगे हो और आपका उद्देश्य होना चाहिए जन्म और मृत्यु के रोग का उपचार हो। यदि ये नहीं हुआ तो उसके बारे में बताते हैं, चाहे आप यहाँ रोग आपका जन्म मरण का कटे नहीं और भक्ति भी कर ली, आपकी भक्ति का धन तो खूब हो जाएगा आपके पास। और यदि आपको मर्यादा भंग करते रहे, यहीं की आस्था रखते रहे वस्तुओं में और मृत्यु होगी, तो मोक्ष वाला काम आपका अधूरा रह गया, जिस उद्देश्य से आपने यहाँ प्रवेश पाया था। यहाँ आपको अन्य संसारिक सुख तो फ्री में मिलेंगे, उनके मांगने की जरूरत नहीं आपने। और ठीक है, बालक हो अभी आप, जैसे बच्चे हैं तो सर्दी आ जाती है, बच्चे कहो या ना कहो माता पिता को पहले चिंता होती है किसके जूते लेने हैं, किसकी जुराब मंगानी है, किसके कपड़े मोटे सर्दी के लाने हैं, किसकी जर्सी लेनी है। वो कहो अच्छा है, ना कहो तो भी वो लावें लावेंगे। इसी प्रकार परमात्मा के आप बच्चे होगे, आप वचन के बच्चे होगे उस परमात्मा के नाद के, तो उस परमात्मा को आपका सारा ज्ञान है कि इब इनको किस चीज की आवश्यकता है। और कोई बच्चा बेमतलब की बकवाद मांगता है तो माता पिता उसको देते ही नहीं है, जो उसकी हानि में हो। तो इसी प्रकार ये परमात्मा आपके साथ डील करेगा जब तक आप शरण में रहोगे। कई भक्त बताते हैं जी, जैसे यहाँ आपको संसारिक सुख तो फ्री में मिलेंगे, रूंगे में। रूंगा क्या होता है? जैसे हम छोटे छोटे थे तब हमारे गांव में, पहले हम सन उन्नीस सौ इक्यावन में दास का जन्म हुआ, तो सन साठ के आसपास हम आठ सात साल के समझन जोगे हुए। तो उसमें क्या करते थे, गांव में बाहर के शहर के व्यक्ति कुछ सामान बेचण आया करते, सब्जी है, कोई फल, प्याज, इस तरह के।
तो वहाँ गांव के जो हमारी दादी ताई, वो क्या करती थी, जैसे उसने सब्जी ले ली, टिंडे ले लिए, और क्या करते थे वो व्यापारी बेचने वाला, एक तखड़ी के तराजू में एक तरफ तो वो अनाज डालती थी, पैसे होते नहीं थे, गेहूं चने या बाजरा। तो जैसे एक बेले में कटोरे में गेहूं लाई दादी और उसने उसकी ताखड़ी में डाल दी, और ने पूछा करती भाई कैसे देगा, कि गेहूं के दो बार गेहूं जो डाल दिया एक पालड़े में उसके इक्विवेलेंट दो बार टिंडे तोल के देगा वो। वो तो ले लिया सौदा जो लेना था उसके बदले में तो फाइनल हो गया। फिर न्यू क्या करती भाई रूंगा और दे, रूंगा माने फरी, वो एक टिंडा ठा के और दे देता अगले ना और दे भाई, वो एक और दे देता छोटा सा, बढ़िया राजी हो जाती। तो वो रूंगा है फ्री ऑफ कॉस्ट, और सौदा तो हो लिया जो होना था वो तो उसका था ही। तो जो वास्तविक हमारा यहाँ उद्देश्य है वो तो आपके जन्म और मृत्यु के रोग का नाश करना है। हम सौदा तो वो देंगे आपको, और यहाँ के संसारिक सुख तो आपको रूंगे में देंगे, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसका यहाँ कोई लिंक नहीं। क्योंकि यहाँ जो पूजा की जो विधि है वो ऐसी है परमात्मा की कि संसारिक सुख तो आपको होंगे ही होंगे, ये तो पक्का होंगे, लेकिन ज्ञान इसलिए साथ दिया जाता है कि कुछ दिनों में आपके पास इस माया का बहुत ज्यादा संग्रह होने लगेगा। परमात्मा के दरबार में कमी काहे की ना। तो क्या होगा कि परमात्मा फिर साथ साथ ज्ञान देते हैं कि यह माया तेरी दुश्मन भी है, इसका दुरुपयोग ना करना, सदुपयोग करना। अभी तो आप दर दर के भिखारी हो रहे हो, फिर देखना कुछ दिनों के बाद सच्ची लगन ते लगना, आन उपासना नहीं करना, मर्यादा में रहना। तो फिर ये संसारिक सुख तो यहाँ पहले मिलते हैं। जैसे किसान गेहूं बीजता है, उसका उद्देश्य गेहूं बीजना केवल भूस बनाना नहीं होता, उसका उद्देश्य अपना जीवन बचाना होता है कि मेरे परिवार को गेहूं मिले कणक मिले, भूखे ना मरे। अब गेहूं के अंदर भूस तो पहले बनेगा, बाद में गेहूं बनते हैं। गेहूं बीजा जाता है तो उसका पौधा खड़ा होता है, वो बाद में जाकर बाली आती है और उन बालियों में गेहूं होते हैं खाने वाले, और शेष सारा भूस होता है, वो पशुओं का चारा होता है। तो ये परमात्मा की भक्ति ऐसी है जो आपको दी जाती है। पहले तो भूस तो बने बनेगा, इसका हमारा उद्देश्य नहीं है आपको ये भूस बनाना या देना, भूस ही देना। हमारा उद्देश्य है मोक्ष, और इन मंत्रों बिना वो मोक्ष नहीं हो सकता, उस भूस के बिना गेहूं नहीं बन सकते। ये एक ऐसा लिंक है एक दूसरे का। जो स्टार्ट में आपको प्रथम मंत्र दिया जाता है, ये आपको ये संसारिक सुख ही देता है। और इसमें प्रथम मंत्र में जो फर्स्ट एंड लास्ट के जो मंत्र हैं, ये आपके मोक्ष के लिए आपकी भक्ति इसके साथ साथ बनती रहेगी जब तक सतनाम नहीं मिलेगा। तो ये जो इन पांच प्रधानों के नाम आपको दिए जाते हैं, आपका कनेक्शन कट गया, भक्तिहीन हो गए, पुनर्जन्म के पुनर् रहे नहीं, तो नए सिरे तो चार्जिंग लानी पड़ी या तो धीरे धीरे चार्जिंग बढ़ती चली जाएगी, आपकी बैटरी फुल हो जाएगी, कुछ भी काम करिए फिर तो कुछ ही दिनों में आपके बहुत काम सरेंगे, बहुत लाभ होगा। और अन्य व्यक्ति आपको देखा करेंगे, न सोचा करेंगे इनका क्या हो गया, ये कहाँ से आओ इनके इतना पैसा। एक भक्त बता रहा था जी, हमारे पड़ोसी यूं कहें कि यूं वहां जाता है बरवाला, और बरवाला के क्रोथा में हमारा आश्रम था, क्रोथा आश्रम, क्रोथा कांड हुआ जो बदनामी हमारी खूब करी थी न बेतुकी, वहां नोटा की बोरी पागी है, वहां पता नहीं के बकवास पाई। तो न्यो ऐसे कहते हैं दूसरे पड़ोसी आपस में, जो कहें ये वहां जाते हैं ना, इनके महाराज जी पैसे देते हैं इन्हें, इनका साइकिल का भी ब्योंत नहीं था और दो दो गाड़ी चला आज। वो इस दृष्टिकोण से देखते हैं। तो वापस में बातें कर रहे थे, कहने लगे जी हम कहें तो वो ठीक हैं, माया तो यहीं से मिलती है हमारे को, लेकिन जिस तरह वो सोच रहे हैं वह सोच गलत है उनकी।
हम उनसे कहते हैं जो हमसे डायरेक्ट कह देता है तो उसको हम भी कहते हैं आप भी आ जाओ, आपको भी दे देंगे। महाराज जी तो खूब माया बांट रहे हैं।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
नमस्कार सर।
नमस्कार सर,
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम विमल पटेल है सर।
विमल जी आप कहाँ से हैं?
मैं छत्तीसगढ़ राजनांदगांव जिला से हूँ सर।
विमल जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
सर जी मैं संत रामपाल जी महाराज से सन 2017 आठवां महीना दूसरा तारीख को नामदान लिया सर।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
जी सर जी, हम लोग पहले हम लोग दामाखेड़ा से कबीरपंथी था सर जी। दामाखेड़ा में हमारा दादा परदादा से मतलब जुड़ा हुआ था, बस वही भक्ति कर रहा था सर जी।
सर जैसा कि आपने बताया कि आपके दादा परदादा और आप भी दामाखेड़ा पंथ से जुड़े हुए थे, तो जब आप दामाखेड़ा पंथ से जुड़े हुए थे, वहाँ आपने गुरु बना रखा था, तो फिर संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने का क्या कारण बना?
सर जी संत रामपाल जी महाराज के शरण में इसके लिए आना पड़ा कि हम लोग बहुत मतलब जादू टोना से इतना परेशान था, बहुत ज़्यादा। क्योंकि सर जी मैं अपना परिवार का बताना चाहता हूँ कि मेरी परिवार टोटल मतलब सैंतीस परिवार है, जिसमें हम लोग पूरा एक में है। अभी तो मालिक के दया से संत रामपाल जी महाराज में सभी जुड़ गया है और सबको सतनाम प्राप्त है, एक को सारनाम प्राप्त है मालिक के दया से। तो उससे पहला सभी लोग इतना परेशान था कि जादू टोना के वजह से बस किसी को देखो टाइफाइड मलेरिया बस यही होता था, और किसी की पैर में दर्द, किसी के सर में दर्द, बस इतना बहुत ज़्यादा परेशान था। हम लोग दामाखेड़ा में जुड़ा तो था, कबीरपंथी चल तो रहा था, लेकिन जब सर जी हम लोग बस हमारा ऐसा था कि कोई मर गया तो चौका करवा लिया, या शादी बर ब्याह हुआ तो चौका करा लिया, बस सर इससे ज़्यादा और कुछ नहीं था।
सर फिर आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आए?
संत रामपाल जी महाराज में सर जी मेरा बड़ा भैया पहला जुड़ा था, मतलब सन 2013 में। तो बड़ा भैया, दो भैया जुड़ा था सर जी कि हम लोग छः भाई हैं टोटल, जिसमें बड़ा भैया और मेरे से बड़ा वाला जुड़ा था। वो लोग को ज़्यादा परेशानी था, मतलब तीन ताप से बहुत ज़्यादा परेशान था। तो वो लोग पहला ऐसा साधना चैनल में देखा सत्संग, और साधना चैनल में देखने के बाद जैसा भगत जी का इंटरव्यू आता है तो उसका अनुभव सुना, कोई तीन ताप से, कोई आँखी से परेशान, कोई और कोई कैंसर से परेशान, तो सभी लोग संत रामपाल जी महाराज में जुड़ा था। तो सभी भगत का अनुभव सुन के बहुत अच्छा लगा और मतलब हम लोग शुरू से कबीरपंथी था तो बहुत अच्छा लगा कि हम लोग तो दा दामाखेड़ा से कबीरपंथी और ये संत रामपाल जी महाराज ही पूर्ण परमात्मा कबीर साहब को बतला रहा है। क्योंकि सर जी हम तो जुड़ा था संत रामपाल मतलब दामाखेड़ा से, लेकिन वो सीना ठोक के ये नहीं बतलाया कि पूर्ण परमात्मा कबीर साहब है करके। वो तो बस सर जी हम लोग दामाखेड़ा जाता था तो सबसे पहला तो समाधि पूजा करता है वो। सुबह उठा, नहा धोया, बस समाधि का गेट खोल दिया, सभी जाके वहीं नरियर वरियर चढ़ाया, प्रणाम किया, बस आके बस बस। और लाभ तो कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं सर जी, बस धक्का धुमड़ी खाता था वहाँ पे। तो संत रामपाल जी महाराज में सभी परिवार जुड़ने के बाद अभी मतलब हम लोग मालिक की भक्ति कर रहे हैं सर जी।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ मिले?
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद सर जी बहुत मतलब मालिक ने बहुत सारे लाभ दिए। हम लोग संत रामपाल जी में नहीं जुड़ा था, जब मेरा भाभी है उसको मतलब ब्लड कैंसर था और एक भतीजिन है उसका कान पक पक के पूरा अंदर पूरा चमड़ा सड़े टाइप के हो गया था, बहुत बदबू करता था। तो उसको मास्टर भी बोल दिया था कि स्कूल मत भेजना बच्चा को, क्योंकि हम लोग उसका कान को सफाई करके पूरा रुई लगा के भेजता था। तो भी बोलता था कि इसके पास में कोई बच्चा बैठ नहीं पाता, इसको मत भेजना स्कूल करके मना कर दिया था मेरा भतीजीन को। और मेरे को सर खुद मतलब छः साल हो गया था बवासीर, और मेरा बड़ा वाला भाभी था उसको भी बवासीर था। तो हम लोग फिर संत रामपाल जी महाराज में जुड़ने के बाद हमारा जो तकलीफ था वो ऑटोमेटिक दूर हो गया। परमात्मा जो शास्त्रानुकूल साधना बताया उससे ऑटोमेटिक दूर हो गया। आज के डेट में मेरा भाभी भी मतलब जो कैंसर था वो भी ठीक है, मेरा भतीजीन था वो भी ठीक है सर जी। और एक लाभ और बताता हूँ कि हम लोग संत रामपाल जी महाराज में नहीं जुड़ा था, हमारा भैया बड़ा वाला बस जुड़ा था। तो मेरा से बड़ा वाला भैया हमेशा टेटर है घर में, महिंद्रा, तो वो ज्ञान गंगा बुक को हमेशा टेटर में रखता था, तो सत्संग सुनता था वो। तो ऐसा एक समय आ गया कि हम लोग मकान बना रहा था, तो हमारा जो टेटर का किस्ता था नहीं पटा पाया हम लोग। तो जैसा दो दिन बाकी था तो पटाने का समय निकल गया। तो उसके बाद में क्या हुआ कि मालिक संत रामपाल जी महाराज स्वयं मेरा भैया का रूप और एक सियान का रूप बना के आके वो फिर टेटर का पचपन हज़ार किस्ता पटा के चला गया। तो ऐसा लाभ मिला सर जी। और पूरा परिवार आज के डेट में पूरा संत रामपाल जी महाराज में जुड़ा है, भक्ति कर रहा है, मस्त सब स्वस्थ है और मालिक के दया है भगत जी। और एक लाभ और है कि हमारा जो बोर कराया था जिसमें बजरी की वजह से बोर मशीन खन नहीं पाया, तो मुश्किल से अस्सी फीट खोदाई किया। उसके बाद में बोल दिया कि भाई तुम्हारा बहुत बजरी आ रहा है, हम लोग नहीं खन पाएंगे, तो वो फिर चला गया। फिर हम लोग बोला कि कम से कम केसिंग तो डाल दो, तो बोला कि नहीं हम लोग नहीं डालेंगे। फिर ऐसा ही मुश्किल से मेरा बड़ा वाला भतीजा जो स्वयं मिस्त्री है मोटर वायरिंग का, वो बोला कि डाल दो जी, तो मुश्किल से चालीस फीट गया। तो उसमें वो खुद मतलब मिस्त्री है और बोलता था कि हम इतना बोर डाला है, कम से कम सौ फीट जाता तो पाँच का बोर मतलब बोर मशीन चलता। तो आज मालिक के दया से चालीस फीट में पाँच हौस का बोर चल रहा है सर जी। मेरा पत्नी है, उसको एड़ी में बहुत दर्द होता था, मेरे को भी दर्द था, हम लोग सुबह उठ नहीं पाता था, एड़ी में बहुत दर्द होता था। तो और नशा भी बहुत करता था, दामाखेड़ा में जुड़ा था, नशा भी बहुत करता था, मांस भी खाता था, दामाखेड़ा में था, मच्छी, मुर्गा, शराब, और हमारे छत्तीसगढ़ में जो मंजन बोलता है, जिसको गुड़ाखुर भी बोलता है, वो गीला वाला गुड़ाखुर वो भी घिसता था। और मेरा मेरा मैसेज, मेरा पत्नी है, उसका एड़ी में बहुत दर्द होता था और मेरा एड़ी में बहुत दर्द होता था। तो डॉक्टर के पास जाता था तो बोलता है तुम्हारा हड्डी बढ़ रहा है, और वैद्य के पास जाता था तो बोलता है तुम लोग को पेंदूर धर रहा है, क्योंकि हमारे छत्तीसगढ़ में जो जादू टोना मार देता है उसको पैर को पकड़ता है उसको पेंदूर बोलता है। वही प्रकार का हुआ था सर जी। लेकिन जिस दिन हम लोग संत रामपाल जी महाराज के शरण में आया, सन दो हज़ार सत्रह आठवां महीना दूसरा तारीख को नामदान अपना छत्तीसगढ़ में सूरे गांव से लिया, तो उस दिन से हम लोग तो रोते गया था सर जी, क्योंकि मैं ब्रह्मा कुमारी में भी जुड़ा था, भैया लोग आश्रम में भी जुड़ा था। तो उसके बाद में फिर हम लोग बहुत परेशान हो गया था, मुसलमान पीर बाबा में भी जाता था, तो सब देखे थक गया था। तो लास्ट हम लोग भैया गाड़ी लगाया मार्शल, तो उसमें हम लोग नाम देने लेने के लिए आए, तो रोते रोते गया था कि आ, अब इसके बाद अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा करके। तो हम लोग फिर गाड़ी लगाया वो, फिर हम लोग सुरेगांव नामदान लेने के लिए आ गया। उस दिन के बाद आज तक मेरा एड़ी में कोई दर्द नहीं है। मैं मालिक के दया से प्रार्थना लगाया और पशुपालन कर रहा हूँ। आज मेरे पास कम से कम पंद्रह बीस गैया है। मैं बस गौ सेवा कर रहा हूँ, मालिक की भक्ति कर रहा हूँ और बस सभी लोग खेती किसानी कर रहा है और मालिक के दया सब सुख शांति से है भगत जी। एक में है पूरा परिवार आज के डेट में हम लोग।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ मिले, तो जो दर्शक आज आपको देख रहे हैं उनसे अपनी भाषा में आप क्या कहना चाहेंगे?
सर जी मैं अपने भाषा में सभी भाई बहनी दीदी काका काकी सब मन ला यही कहत हूँ कि पूर्ण परमात्मा कबीर साहेब ये धरती माँ है। और ऐसे तो हमारे छत्तीसगढ़ में पूरा जानते कि कबीर पंथी तो पूरा छत्तीसगढ़ में पूरा जानते कि पूर्ण परमात्मा आज तक दामाखेड़ा वाले प्रकाश मुनि नहीं बताया सर जी के पूर्ण परमात्मा कबीर साहेब है करके। और वहाँ जाने के बाद हम लोग तो दामाखेड़ा में एक जगह तो भंडारा कर लेता है, लेकिन आके अपना अपना औकात में आ जाता है कि अपना अपना ये जात है वो जात है। आज हमारा बंदी छोड़ सदगुरु रामपाल जी महाराज ने इतना दया किया कि कोई भेदभाव नहीं है। आश्रम में जाओ एक जगह एक जगह एक प्रकार का भंडारा, एक प्रकार का व्यवस्था, सब कुछ किया हुआ है सर जी। लेकिन दामाखेड़ा में जैसा मान लो हम लोग दामाखेड़ा में हैं, कबीरपंथी तो है सर जी, लेकिन जिसके घर में जवारा बो रहा है, बकरा दे रहा है, बलि दे रहा है, उसको अपने लड़की को दे देता है और वो लड़की का इतना परेशान करता है वो लोग कि अब कबीरपंथी घर से तो गया है कि बोलेगा कि लड़की के मैं मुर्गा नहीं बनाऊंगा, मैं मच्छी नहीं बनाऊंगा, लेकिन मजबूरन में वो बेटी को बनाना ही पड़ता है कि आ, बोलता है तुम नहीं खाओगे तो मत खाओ, लेकिन हमारे लिए बनाओ। तो ऐसा मजबूरी कर देता है लोग को। तो आज हमारा संत रामपाल जी महाराज में जुड़ने के बाद मेरा खुद का दो भतीजिन का शादी हुआ है, दहेज मुक्त, एक रुपये का दहेज दिया नहीं है, आज वो सुखी जीवन जी रहा है। तो मैं सभी को छत्तीसगढ़ वासियों को यही कहूँगा कि आप लोग चैनल पे सत्संग आता है संत रामपाल जी महाराज का, आप खुद देखो और समझो कि आज के दुनिया में पढ़े लिखे सब है।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
सर जी संत रामपाल जी महाराज से चैनल में सत्संग आता है, उसके नीचे जो पीली पट्टी चलती है उसमें आश्रम का फ़ोन नंबर लिखा रहता है, नंबर लगाकर फ़ोन करके कांटेक्ट करो, आपको वहां से पूरा मालूम चल जाएगा कि नामदान केंद्र कहाँ कहाँ पर है, नामदान वहां जाके ले सकता है सर जी।
धन्यवाद सर।
सत साही।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।